भारत और चीन के संबंध तो वैसे भी खराब हो ही रहे हैं, लेकिन अब नेपाल और भारत के संबंधों में भी खटास डालने की पूरी कोशिश करते हुए चीन नजर आ रहा है। हाल ही में चीन के कहने पर नेपाल ने अपने नक्शे में बदलाव कर भारत से दुश्मनी मोल ली थी। वहीं अब फिलहाल नेपाल में हो रही चीज़ों को देखकर ये कहा जा सकता है कि अब चीन नेपाल की राजनीति में भी हस्तक्षेप करने लगा है। हाल ही में चीन की राजदूत हू यांगकी ने अचानक राष्ट्रपति विद्या भंडारी से मुलाकात की। साथ ही चीनी राजदूत ओली प्रचंड और माधव नेपाल जैसे नेताओं से भी मुलाकात। साथ ही चीनी राजदूत ने ओली प्रचंड और माधव नेपाल जैसे नेताओं से भी मुलाकात की है। आपको बता दें कि चीनी राजदूत ने बंद कमरे में भी राष्ट्रपति से खास मुलाकात की थी, जिसके बाद नेपाल में होने वाले बजट सत्र को निरस्त कर दिया गया था। माधव नेपाल और झालानाथ खनाल जैसे नेताओं से तो राजदूत ने घर जाकर मुलाकात की थी। विदेश मंत्रालय को ये सब बातें रास नहीं आ रही है। चीनी राजदूत की राष्ट्रपति से मुलाकात को लेकर विदेश मंत्रालय के कुछ अफसरों ने सवाल भी उठाए और ये कहा कि अगर कोई भी राजदूत या विदेशी मेहमान राष्ट्रपति से मिलता है तो इसकी जानकारी विदेश मंत्रालय को दी जाती है, लेकिन चीनी राजदूत से मुलाकात के बारे में कोई भी जानकारी विदेश मंत्रालय को नहीं दी गई। वहीं इसके उलट राष्ट्रपति निवास के अधिकारियों का कहना है कि इस बात को बेवजह घसीटा जा रहा है, ये एक सामान्य प्रक्रिया है, लेकिन इस तरह बिना किसी सूचना के चीनी राजदूत का नेपाल के राष्ट्रपति से मिलना, वो भी बंद कमरे में, दोनों के बीच चर्चा होना, उसके बाद सत्र का स्थगित होना, चीन के कहने पर नक्शे में बदलाव करना, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो सबूत देती हैं कि अब नेपाल की राजनीति में चीन का हस्तक्षेप होने लगा है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.